हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to add Facebook leads to Google Sheets for wedding planning service. तो एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरे wedding planning service का एक बिजनेस है और अपने इसी बिजनेस को और ज्यादा प्रमोट करने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है फेसबुक का। मैंने फेसबुक पे अपना एक पेज क्रिएट करके रखा है जिसकी मदद से मैं अपने बिजनेस को और ज्यादा मार्केट करता हूं, प्रमोट करता हूं। और इसी पेज पे फेसबुक के मैंने एक लीड एड भी रन किया है। अब जब भी मुझे कोई नई लीड रिसीव होती है Facebook Lead Ads से, तो automatically वो लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में, ताकि अपनी सारी लीड्स की डिटेल्स एक जगह पे रख सकूं और अपने डेटा को अच्छे से बाद में एनालाइज भी कर पाऊं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये पूरी प्रोसेस आप भी ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से Facebook Lead Ads और Google Sheets के बीच में एक कनेक्शन, एक इंटीग्रेशन बना के। अब जब भी आपको फेसबुक से कोई नई लीड रिसीव होगी आपके वेडिंग प्लानिंग बिजनेस के लिए, तो automatically वो लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो आप कैसे बना सकते हैं इस पूरे ऑटोमेशन को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो चलिए बनाते हैं कैसा ऑटोमेशन Facebook Lead Ads और Google Sheets के बीच में कि जैसे फेसबुक से कोई नई लीड आपको रिसीव होगी आपके wedding planning service के लिए, तो automatically वो लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से Google Sheets और Facebook Lead Ads के बीच में एक कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसा ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली क्लिक करिएगा साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब हमारे सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हमको जाना है राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे, क्रिएट workflow पे, और एक नया workflow हमको यहाँ पे बनाना है। जैसे क्रिएट workflow के बटन पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस workflow को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं add Facebook leads to Google Sheets for wedding planning service. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना हो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया workflow बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन होंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं वो इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पर ही बेस्ड होते हैं। इनके डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अब ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए आपको जानना होगा कि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज हम क्या करना चाहते हैं। तो देखिए आज का मेरा बड़ा सिंपल सा ऑब्जेक्टिव है। मैं चाहता हूं जब भी मुझे फेसबुक से कोई नई लीड रिसीव होती है तो वो लीड की डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में।
अब एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि मेरा wedding planning service का एक बिजनेस है और अपने इसी बिजनेस को और आगे बढ़ाने के लिए, प्रमोट करने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है फेसबुक का। मैंने फेसबुक पे अपना एक पेज क्रिएट करके रखा है जिसका नाम है ब्लॉसम वेडिंग्स और इसी पेज पे मैंने अपना एक लीड एड भी रन किया है। अब जब भी मुझे कोई नई लीड रिसीव होती है Facebook Lead Ads से, तो जो भी लीड की डिटेल्स मुझे रिसीव हो रही हैं उसको मैं ऐड करना चाहता हूँ गूगल शीट की रो में, ताकि सारी लीड्स का यहाँ पे मैं डेटा रख सकूँ। तो चलते हैं हम Pabbly Connect पे और देखिए जो हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी सबसे पहले Facebook Lead Ads. जब तक फेसबुक पे कोई नई लीड हमको नहीं मिलेगी तब तक हमारा workflo काम नहीं करेगा, ट्रिगर नहीं होगा। और जैसे कोई नई लीड आएगी तो हमारी एक्शन एप्लीकेशन मतलब गूगल शीट में automatically वो लीड की डिटेल्स जाके ऐड हो जाएंगी, जैसे कि लीड का फुल नेम, ईमेल और कॉन्टैक्ट नंबर। तो चलते हैं Pabbly Connect पे। ये होता है ट्रिगर और एक्शन। सबसे पहले चूज करेंगे हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन Pabbly Connect पे। तो ट्रिगर एप्लीकेशन हमारी होगी Facebook lead ads, trigger event हमारा होगा न्यू लीड इंस्टेंट। इसका मतलब फेसबुक पे जैसी कोई नई लीड आपको मिलेगी इंस्टेंटली आपका workflo ट्रिगर हो जाएगा। और एक्शन एप्लीकेशन मतलब गूगल शीट में क्या होगा, automatically वो लीड की डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी। तो एक्शन इवेंट हमारा होगा ऐड न्यू रो। अब देखिए Google Sheets और Facebook Lead Ads दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए हम यूज कर रहे हैं Pabbly Connect का। तो सबसे पहले फेसबुक का अकाउंट हमको कनेक्ट करना पड़ेगा Pabbly Connect से, कि जैसे फेसबुक पे कोई नई लीड आएगी तो automatically वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे और फेसबुक का अकाउंट आपको कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, क्लिक करना आपको connect with Facebook lead ads. यहाँ से आपको फिर चूज करना अपना अकाउंट, पर आपको अकाउंट चूज करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन होगा न्यू टैब पे तो आपका ऑथराइजेशन automatically यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन अपने आप यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है क्योंकि मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन था न्यू टैब पे। अब यहाँ पे हमको वही पेज और फॉर्म सेलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स हम कैप्चर करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम है उसका नाम है ब्लॉसम वेडिंग्स। तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपना पेज जिसका नाम है ब्लॉसम वेडिंग्स। और जैसे ही पेज मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है, जो भी लीड फॉर्म मैंने बना के रखे इस पेज पे, वो सारे लीड फॉर्म भी अभी आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगे। और देखिए हमारा पेज कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब इस पेज पे मैंने जितने भी लीड फॉर्म बना के रखे हैं वो तीनों फॉर्म आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। एक का नाम है न्यू कॉन्टैक्ट फॉर्म, एक का नाम है कॉन्टैक्ट फॉर्म। अब यहाँ पे हमको वो फॉर्म सेलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स हमें कैप्चर करना है Pabbly Connect के पास। अगर आप चाहें तो ये वाला ऑप्शन भी यहाँ पे चूज कर सकते हैं, ऑल लीड जेन फॉर्म्स वाला ऑप्शन। इससे क्या होगा, अगर आपने मल्टीपल फॉर्म्स क्रिएट करके रखे होंगे अपने पेज पे तो किसी एक फॉर्म से भी कोई नई लीड जनरेट होगी तो automatically आपका workflo ट्रिगर हो जाएगा। अगर आप चाहें तो इंडिविजुअली किसी एक फॉर्म को भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए जो मेरे फॉर्म का नेम है उसका नाम है न्यू कॉन्टैक्ट फॉर्म। ये फॉर्म मैंने यहाँ पे कर लिया सिलेक्ट। अब देखिए मैं क्लिक करूंगा save and send test request की बटन पे, और जैसे ही मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा आप देख सकते हैं Pabbly Connect यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स का वेट करने लग गया। यहाँ पे क्या लिखा है, वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। और नोट में हमको बोला है कि जैसे आप save and send test request के बटन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको एक टेस्ट लीड जनरेट करनी है, टेस्ट सबमिशन करना है, ताकि हम चेक कर पाएं कि क्या वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर पा रहा है या नहीं। और टेस्ट लीड हमको यहाँ पे इसलिए जनरेट करनी है क्योंकि ये मैं रियल टाइम में रन नहीं कर रहा हूँ, इसलिए मुझे यहाँ पे एक टेस्ट सबमिशन करना पड़ेगा, एक टेस्ट लीड जनरेट करनी पड़ेगी। फिर हम चेक करेंगे कि क्या वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect है कैप्चर कर पा रहा है या नहीं। तो टेस्ट लीड जनरेट करने के लिए हम चलते हैं मेटा फॉर डेवलपर्स पे। मेटा फॉर डेवलपर्स पे आने के बाद ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखेगा माय एप्लीकेशंस का, क्लिक करना आपको माय एप्लीकेशंस पे। इसके बाद आपको जाना है टूल्स पे। टूल्स पे जाने के बाद आपको जाना है lead ads RTU debug tool पे। और देखिए लीड एड्स टेस्टिंग टूल हमारे सामने यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब वही पेज और फॉर्म हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसके लिए हमें एक नई लीड जनरेट करनी है। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम है उसका नाम है ब्लॉसम वेडिंग्स। ये पेज मैंने यहाँ पे कर लिया सिलेक्ट और इसी पेज पे मैंने एक फॉर्म क्रिएट करके रखा जिसका नाम है न्यू कॉन्टैक्ट फॉर्म, वो भी मैंने यहाँ पे कर लिया सिलेक्ट। अब देखिए जैसे प्रीव्यू फॉर्म पे मैं क्लिक करूंगा तो फॉर्म हमारे सामने automatically यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो क्लिक करते हैं हम प्रीव्यू फॉर्म। तो देखिए प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करते ही फॉर्म हमारे सामने यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे लिखा है fill the form and our team member will soon contact you, आप देख सकते हैं। और ये है मान लीजिए लीड का फुल नेम डमी यूजर, ये है लीड की मेल आईडी और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे फिल कर दी। अब जैसे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा, सबमिट पे क्लिक करूंगा तो देखिए यहाँ पे एक मैंने नई लीड जनरेट कर दी है एज अ कस्टमर। मान लीजिए आप एज अ कस्टमर आपने फॉर्म फिल किया है और एक नई लीड यहाँ पे जनरेट हो चुकी है। अब यही लीड की डिटेल्स Pabbly Connect ने automatically अपने पास कैप्चर कर ली होगी। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, your test lead has been sent. चलते हैं हम Pabbly Connect पे और देखिए आपके सामने यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है क्योंकि हमने इस पेज और इस फॉर्म को पहले ही कनेक्ट कर दिया था Pabbly Connect से। और जैसे ही कोई नई लीड जनरेट हुई है इस लीड फॉर्म से, automatically उसकी डिटेल्स Pabbly Connect ने अपने पास कैप्चर कर ली है। यह है लीड का फुल नेम, यह है लीड की मेल आईडी और यह है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो सही से काम कर रहा है। हमने Facebook के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब यही लीड के डिटेल्स को मैं ऐड करना चाहता हूं गूगल शीट की रो में। तो गूगल का अकाउंट अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो क्लिक करना आपको कनेक्ट पे, जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे, फिर आपको क्लिक करना है साइन इन विद गूगल पे, फिर आपको अपना अकाउंट लॉगिन करना है, ऑथराइजेशन प्रोवाइड करनी है और आपका गूगल का अकाउंट कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब ये स्टेप मैं पहले ही कर चुका हूं तो मैं क्लिक करूंगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे, क्लिक करूंगा मैं सेव पे, तो गूगल का अकाउंट आप देखेंगे यहाँ पे सक्सेसफुली कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब गूगल का अकाउंट भी कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब जितनी भी आपने गूगल शीट क्रिएट करी होंगी वो सारी शीट्स अभी आपको यहाँ पे दिख रही होंगी। इनमें से वो स्प्रेडशीट मुझे यहाँ पे सिलेक्ट करनी है जिसपे मैं सारी लीड्स की डिटेल्स एंटर करना चाहता हूँ। तो देखिए जो मेरी स्प्रेडशीट है उसका नाम है ब्लॉसम वेडिंग्स लीड्स डिटेल्स। तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपनी स्प्रेडशीट जिसका नाम है ब्लॉसम वेडिंग्स लीड्स डिटेल्स। और जैसी ही स्प्रेडशीट मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करी है, जो भी मैंने कॉलम्स बनाए थे इस स्प्रेडशीट में, ये सारे कॉलम्स भी Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। और देखिए यहाँ पे सारे कॉलम्स आ चुके हैं। शीट हमारे सिस्टम ने automatically डिटेक्ट कर ली है क्योंकि एक ही शीट मैंने यहाँ पे क्रिएट करके रखी थी। अब वन बाय वन करके ये सारी फील्ड्स हमको यहाँ पे करनी है फिल, और ये हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से।
मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है हमारे ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब Facebook Lead Ads से, उसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। तो देखिए मैपिंग कैसे की जाती है। जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो Facebook Lead Ads जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से वो पूरा आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो ये था हमारी लीड का फुल नेम डमी यूजर, इसको मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से जो लीड की मेल आईडी थी वो भी हमने यहाँ पे कर दिया मैप, और इसी तरीके से जो लीड का कॉन्टैक्ट नंबर था वो भी मैंने यहाँ पे कर दिया है मैप। अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब क्या होता है, इसका यूज मैंने यहाँ पे क्यों किया। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि जब भी हमारा workflo रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है डेटा automatically नए डेटा से चेंज हो जाएगा। आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊं तो जब भी आपको Facebook से कोई नई लीड रिसीव होगी आपके ब्लॉसम वेडिंग्स के लिए तो automatically वो जो नई लीड का नेम है, ईमेल है, कॉन्टैक्ट नंबर है, अपने आप यहाँ पे आके अपडेट हो जाएगा, अपने आप आपका workflo काम करेगा और अपने आप ही ये डिटेल्स रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। आपको कोई भी मैनुअल वर्क करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए मैपिंग करना होती है बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी प्रोसेस, क्योंकि अगर हम यहाँ पे ये डेटा कुछ इस तरीके से मतलब मैनुअली टाइप कर देते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक या परमानेंट, फिर हमारा workflo काम नहीं करता। इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है मैपिंग का। अब देखिए जैसे ही मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा तो automatically ये डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। और देखिए हमको यहाँ पे रिस्पॉन्स मिल चुका है। तो चलते हैं हम हमारी गूगल शीट पे और देखिए सारे डिटेल्स यहाँ पे आ चुकी हैं। ये है लीड का फुल नेम डमी यूजर, ये है लीड की मेल आईडी और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने बनाया Pabbly Connect पे वो सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा ऑटोमेशन बना दिया जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। अब आपको जब भी अपने wedding planning service के लिए कोई नई लीड रिसीव होगी Facebook Lead Ads से तो automatically वो डिटेल्स जाके रिकॉर्ड हो जाएंगी गूगल शीट की रो में। तो अगर आप भी इस workflo का यूज करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पे इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.